पाठ पाँच, हमारा झंडा Our Flag प्रतिभा। प्रणाम दादी, आज हमारे स्कूल में झंडा फहराया गया। दादी हाँ बच्चों, आज पंद्रह अगस्त है, हमारा राष्ट्रीय त्योहार। तुमने क्या किया? रमेश।
हमने राष्ट्रगान जन गण मन गाया।
दादी, बहुत सुंदर। क्या तुम जानते हो सब देशों के झंडे अलग-अलग होते हैं? उसी तरह राष्ट्रगान भी अलग होते हैं। अभिनव।
दादी, हर देश का राष्ट्रीय पुष्प, राष्ट्रीय पशु, राष्ट्रीय पक्षी आदि भी अलग अलग ही होते हैं।
दादी, शाबाश, तुम तो सब जानते हो। रमेश।
हमारे झंडे में तीन रंग होते हैं, इसलिए इसे तिरंगा भी कहते हैं।
अभिनव।
हाँ हाँ सबसे ऊपर केसरिया, बीच में सफ़ेद और नीचे हरा, साथ ही बीच में नीले रंग का चक्र भी होता है।
रमेश।
दादी, क्या हम झंडे के रंगों को ऊपर नीचे भी कर सकते हैं?
दादी, नहीं बेटा, इनका निश्चित क्रम और अर्थ होता है। केसरिया रंग त्याग और बहादुरी को बताता है। रमेश।
और सफ़ेद?
दादी, सफ़ेद रंग शांति और पवित्रता का प्रतीक है। प्रतिभा। अच्छा दादी, और हरा रंग? दादी, हरा रंग समृद्धि और खुशहाली की पहचान है। अभिनव।
बीच में अशोक चक्र होता है, ये नीला होता है, इसमें चौबीस तीलियाँ होती हैं।
दादी, हाँ, यह गति और विकास का चक्र है। अभिनव।
दादी, अध्यापिका कहती हैं कि राष्ट्रीय झंडा देश की स्वतंत्रता, एकता और सम्मान का प्रतीक है।
दादी, बिल्कुल सही। अब तुम बैठो, मैं खाना लाती हूँ।